चीन लगातार भारत से किसी ने किसी तरीके से पंगा लेने से बाज नहीं आता है। भारत ने इसके लिए जमाइका स्थित इंटरनेशनल सीबेड अथॉर्टी से दावा किया था। लेकिन सीबेड ने इस भारत के दावे को इस आधार पर खारिश कर दिया कि समुद्री इलाके पर श्रिलंका का भी दावा है। सिर्फ यही नहीं भारत इस पहाड पर कबजा हासिल करने के लिए पांच लाक डॉलर की फीज खर्च कर चुका है। भारत को सबसे बड़ा खत्रा श्रिलंका नहीं बलकि चीन से क्योंकि चीन भी इस पहाड पर नजर गड़ा कर बैठा है और श्रिलंका की मदद से इस पर अपना अधिकार हासिल करना चाहता है। इसलिए चीन हिंद महासागर में अपनी उपस्थिती बढ़ा रहा है। अफांसे निकितीन सी माउंट में ऐसा क्या है खास। इस संस्था को सेहुक्त राष्ट के नियमों के तहट बनाया गया है। बता दे कि साल 2021 में भारत ने डीप ओशीन मिशन सुरू किया था जिससे की समुद्र के अंदर रिसर्च किया जा सको। भारत की नजर समुद्र के नीचे चीपे कोबाल्ट समेथ अन्य खनीजों पर है। क्योंकि भारत साल 2070 तक देश को कार्बन उत्सर्जन से मुक्ति दिलाना चाहता है। ऐसे में भारत के लिए कोबाल्ट की बड़ी भूमिका है।